हुल्लो फ्रेंट आज हम करने जा रहे हैं डबल फ्रिल शीव्स यह एक सै भर कि जिसमें डबल फ्रिल हम बनाएंगे तो दोस्टनों एक हमारा नीचे का जो नेट है उसकी लमबाई है 22 जो उपर गनेट है उसकी लंबाय अठारा ही अब इसको हम चार भाग करेंगे चार भाग इस तरह से करेंगे चार भाग हमारा यह हो गया यह हो गया अब इसमें हम लगाएंगे एक हलकी सी पिन और दोस्तों सबसे पहले इसके चार भाग को हम मिज़र करेंगे ग्यारा ग्यारा तो दोस्तों ग्यारा की एक मारकिंग हम यहाँ पर करेंगे दूसरी यहाँ पर करेंगे तीसरी यहाँ पर करेंगे यह तो हमारा एक गोल सरकल बन गया है अब इसकी हम करेंगे कटिंग अब यह हमारा पूरा जो है राउंड शेप बन गया अब इसमें एक बार हम यहाँ से इस तरह से चौक का मारकिंग लेंगे था कि 20 सेंटर का हमको अंदाजा रहे और इसको हम पूरा इस तरह से खोल देंगे तो दोस्तों सिलिप्स की जो लंबाई है हमारी वो है टेन इंच यह हमारी टेन इंच हो गई अब टेन इंच में तीन इंच हम देते हैं तीन से साड़े तिन आर मोहल को डाउन करते हैं तो इसका हम मारकिंग करेंगे साथ इंच पर अब हमारा जो यह बीच का हिस्सा बच रहा है वो बच रहा है फोर इंच डेल इंच से एक मारकिंग इस तरह से करेंगे और यहां से देंगे हम इस तरह से गुलाई अब आर मोहल जो है हमारा वो है सोलाई जैनि हाफ आठ इंच हमको यह चाहिए गुलाई आठ इंच यह आ रहे है दोस्तों साथ इंच अब इसको हलक आसा यहां से हम गोल देंगे अब यह हमको चाहिए आठ इंच सबसे पहले इसके हम पटिंग करेंगे गुलाई की एक बार इसको फिर से मिज़र कर लेंगे ग्यारा इंच तो दोस्तों अब यह हमारा आठ इंच आ गया यह अब इसको हम करेंगे डबल लियर वो कैसे करेंगे वो अभी बताते हैं अब जो हमने अठ रा इंच का एक दूसरा पीस रखा हुआ था उसको हम करेंगे फोर भाग जैसे हमने इसमें अभी किये थे और इसमें लगाएंगे एक हम पिन इस तरह से एक बार इसको हम करेंगे पहले मिज़र नाइन नाइन इसको देंगे हम यहां से गुलाई अब यह हमारा गोल हो गया अब इसमें जैसे उसमें हमने एक बैक्स बीचो बीच से सिंटर लगाया था निशान इसमें भी इस तरह से लगाएंगे और इसको यहां से इस तरह से खोल देंगे अब नाइन नाइन इन्च लंबा हमारी यह हो गई और 9 इंच में हम 3 इंच करेंगे यहां से कम तो हमारा हो जाएगा 6 यह निचान लगाएंगे यहां से 3 इंच और यहां से 1.5 इस तरह से हम एक बोक्स टाइप में सरकल बनाएंगे और इसको यहां से कर देंगे हम गूल इस तरह से गूल करने के बाद दोस्तों जो हमने अभी तरीका अपनाया था से वही तरीका होगा यहां से इसकी कर देंगे हम कटी अब हमको यह गुलाई चाहिए 8 इंच कितनी आ रही है यह रही है साड़े साथ इंच दोस्तों हल्गासा इसमें शेप देंगे इस साइट से ताकि हमारी लंबाई कम नहीं अब यह हमारा आठी जा रहा है अप्रिल अब इसको हम करेंगे इस तरह से डबल इस तरह से डबल फ्रिल कर देंगे और यहां पे हम कराएंगे पी को और उसके बाद कर देंगे आठेज तो पहले लगाएंगे इसमें एक हम सिलाई उसके बाद कराएंगे पी को तो दोस्तों जैसे आप देख रहे हैं हमने इस फ्रिल पर पी को करवा लिए अब जैसे नार्मर स्लीप्स चलती है अस्तीनों बलाउजों में अस्तीन ठीक उसी तरह से आपको टेज करना है यहां से इस तरह से जो सोल्डर के पास का चटका है वहां भी इस तरह से आप मिला लें बिल्कुल बराबर प्लेश नार्मर बलाबर कि अगर आपको वर लाग करना है तो आप सिंगर लगा लें वर लाग नहीं करना है तो आप इसी को एक जिसे हम कगरी से लाए बोलते किनारी से लगा लिया था कि इसके फुजड़े बाहर मालें जाए कि दोस्तों देखा आपनी स्लिप्स हमने चड़ा लिए और स्लिप्स लगने के बाद कुछ इस तरह से आपको दिखेगी जैसा हमने बताया था स्लिप्स की लेंद है हमारी टेन इंच जो कि यह बराबर आ रही है तो दोस्तों वीडियो करते हैं समाप यह वीडियो आपको कैसा लगा इसके बारे में कमेंट में लिखिएगा थैंक्यू फर वाच में हलो फ्रेंट्स आपके सामने मुवाईल स्क्रीन पर ब्लाउज नजर आ रहा होगा बेल सिलिप्स का हमने इस वेल सिलिफ्स की कटिंग और इस स्टिचिंग का वीडियो बना रुपा जो आपको दिखाने जा रहे हैं तो दोस्तों इसकी स्टिचिंग और कटिंग हमने कर